हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो आर चैनल नेक्स्ट नाइन न्यूस आम यह होस्ट एंदोस्त प्राण शेराथ आज कर दिन बहुत ही ज्यादा खास है फिल्म प्रोडूसर फामस फिल्मेकर बॉनि कपूर और देवंकर अभिनेत्री श्रीदेवी की लाडली फ्यारी बेटी अक्रेस जानवी कपूर के लिए जानवी कपूर जो इंटर्स्ट्री में इस वक्त कड़ी मेहनत कर रही हैं कदम जमाने की कोशिश कर रही हैं जानवी कपूर जहां एक तरफ स्टार केट्स के तौर पर वह काफिज़ाना मष्यूर है वहीं दूसरी ही तरफ पहें आक्टरस के तौर पर भी जानी जाती है बेते कुछ सालों पहले ही जानवी ने फिर्म इंडोस्ट्री में कदम रखा है फिर्म धड़क के जरिये उन्होंने बॉलिवूड में डेब्यू किया है और आज जानवी कपूर के लिए बहुत ही खास दिन है बता दे आपको आज जानवी कपूर अपना बर्थडे सेलिप्रेट कर रही है 25 यर्ज की हो चुकी है जानवी और जर्म दिन के खास मौके पर उन्हें मिल रही है कई शांदार तोफे तोफे के रूप में जानवी को मिल गया है धेल सारा प्यार पूरे ही कपूर परिवार की तरफ से कपूर परिवार के सदस्य अपनी अपनी अंदास में उन्हें बर्थडे विश करती ही देखेतारे हैं फिल्म प्रोड्यूसर बॉनी कपूर ने सोशल मीडिया के सरिये अपनी बेटी को बर्थडे विश किया है तो वहीं उनकी बेहन खुशी कपूर ने बात की जाए उनके सोतेले भाई अरजुन कपूर के बारे में और अशुला कपूर के बारे में तो दोनों ने ही जम कर प्यार बताया है वल आज का दिन जानवी के लिए बहुत ही खास है और आज का दिन उन्होंने किस तरीके से और भी जादा इस्पेशल पना दिया है बता दिया आपको तिरुपती बालाजी के दर्शन के लिए जानवी कपूर पहुँच गई है और यहाँ पर देखने को मिला है कि जानवी जो काफी जादा बोल्ड अंदाज में नजर आती है यहाँ पर जानवी का एक अलगी अंदाज देखने को मिला है ट्रडिशनल आउटफिट में दिखाई दी है जानवी कपूर, सोशल मीडिया पर इस वक्त उन्हें लगातार जनम दिन की बधाई संदेश मिल रहे हैं आपको बताना चाहेंगे आज हमारे स्पेशल प्रोग्रेम में जानवी कपूर की लगसीरस लाइफ स्टाइल के बारे में जैसा कि आप सभी जानते हैं बॉलिवूट की चर्चित कपूर परिवार की बेटी हैं काफे महंगे महंगे शौक रखती हैं जानवी लेकिन एक एक्टरस की तोर पर भी वह करोड की कमाई कर रही हैं जानवी कपूर जो पच्चीस साल की हो चुकी हैं महण वह 25 साल की हैं लेकिन इतनी से कम उम्मर में 20 करोड की संप domin चुकी है आईए बताते हैं हमारी इस रिपोर्ट के जरीए जानवी के लक्षीरियस लाइफ स्टायल के बारे में उनकी नेट वर्थ के बारे में और साथ ही साथ हम बात करेंगे कि किस तरह से फिल्मों से हटकर भी वह करूर की कमाई कर रही है देखिए ये रिपोर्ट बलुबोर्ट के चर्चित कपूर परिवार की लादली ब्यारी बेटी एक्ट्रेस जानवी कपूर के लिए आज का दिन बहुत ही खास है जानवी कपूर आज अपना बर्ख़टी सेलिप्रेट कर रही है 25 एट की हो चुकी है जानवी जनम दिन की खास मोके पर जानवी को मिल कई शांदार तोफे इस खास मौके पर जानवी के लिए अपनी दिल की बात लिखी है उनके पिता फर्म प्रोडूसर बॉनी कपूर ने जानवी के बच्पन की तस्वीरों को शेर किया है और डिक किया है जॉइ ओफ आर लाइफ रिमें तर वे यू आर सिम्पल डाउन तो अर्थ रिस्पेक्फुल तो एवरिवर्ण इस्प्रीडिंग वॉर्म थीज आर यूर क्वालिटी दिल टेक यू ब्यूंड दी मूट हैपी बर्थडे बेटा और साथ में हाग इमेटिक भी शेर किया है इत और साथ में वाइट हाट इमोटिक भी शेर किया है वहीं एक्टर अर्जुन कपूर ने जानवी के साथ की फ़नी तस्वीर को शेर किया है इस तस्वीर को शेर करते हुए अर्जुन ने लिखा है और साथ में रेट हाट इमोटिक भी शेर किया है वहीं अंशुला कपूर ने भी जानवी के लिए एक प्यारा सा पोस्त लिखा है किस करती हुई नजर आ रही है अंशुला जानवी को सेलफी ले रही है जानवी और यहां पर लिख दिया है है एपी भखडे लवर और साथ में जानवी को ठेकिया है और बहुत ही प्यारा सा मैसेज भी लिखा है जानवी कपूर को परिवार की तरफ से ये शांदार सोफे मिल चुकी है भरपूर प्यार मिल चुका है तो वहीं एक्ट्रेस तौनम कपूर ने भी जानवी पर भरपूर प्यार लिखाया है और उन्हें अपनी ही अंदार में विश किया है इस खास मौके पर जानवी पहुँच गई है तिरुपती बाला जी इस खास दिन को उन्होंने और भी जादा खास बना दिया है बता दिया को जानवी अपनी कुछ दोस्तों के साथ भगवान वैंकटेश्वर स्वामी का आशिरवात ली है सोशल मीडिया पर उन्होंने तस्वीरें शेयर की है और यहां पर मंत्र भी लिखा है जानवी बिल्कुल अपनी मा दिगस अपनी नेतरी श्रीदेवी की तरह नसर आ रही है बनासी स्टाडी में जानवी काफी खुबसूरत लग रही है इन तस्वीरों को काफी जादा पसंद किया दारा है और जानवी को बर्थडे विश कर रही है उनके पांस इस खास मौके पर आपको बताना चाहेंगे जानवी की करूडों की संपत्नी उनके लक्सीरियस लाइफ स्टाइल की बारे में जानवी ने बॉलिबोर्ट इंडॉस्ट्री में फिल्म धड़क की जरिये कदम रखा है बॉलिबोर्ट इंडॉस्ट्री में कदम रखे हुरे जानवी को कुछी स्टाल हुए है लेकिन इन उस सालों में ही उन्होंने करूडों की कमाई करनी है फिल्मी बेक्राउंड से पहले ही तालुख रखती है जानवी लेकिन आपको बताना चाहेंगे उनकी मेहनत की करोडों की कमाई के बारे में रिपोर्ट्स की माने खुलासा हुआ है कि जानवी कपूर आज के समय में तकरीबन 58 करोड रुपीज की संपत्ती की मालकिन है और जानवी अपनी एक फिल्म के लिए तकरीबन 5 करोड रुपीज तक चार्ज करती है इतना ही नहीं जानवी कपूर फिल्मों के तास साथ अलग से भी कमाई कर लेती है कई प्रेंड्स को वह इंडॉस करती है और प्रेंड इंडॉसमेंट और मॉडलिंग के जरीए जानवी कपूर काफी मौटी कमाई कर लेती है आपको बता दें जानवी एक महीने में तकरीबन 50 लाक रुपीज कमा लेती है और साला ना उनकी कमाई 6 करोड रुपीज बताई जाती है एक्टिंग के साथ साथ विक्यापन और मॉडलिंग की जरीए जानवी कपूर कमाई कर लेती है इतना ही नहीं आपको बता दें जानवी काफी आले शान पगले में रहती है जहां एक तरफ अपनी पिता के साथ उनकी साथ बेहत शांदार पगले में रहती है इसके अलावा जानवी के पास है बेहत शांदार कालेक्शन छे गाडियां उनकी पार्किंग में उनकी घर के बारे में बात की जाए जानवी ने जो घर खरीता है इस घर के अलावा छे गाडियों की पार्किंग के लिए भी जगा है मुंबई जैसे शेहर में पार्किंग के लिए उन्हें मोटी रकम भी चुकानी पड़ती है जानवी कपूर इस तरीके से काफी लगसीरियस और आलिशान जिन्द की जीती है वर्फरंड की बारी में बात की जाए जानवी कपूर जो आज के समय में मुंबई में एक आलिशान घर में रही है मुंबई के लोखन वाला में उनका एक शांदार सा घर है एक स्टी पेसिंग आलिशान घर है जिसमें वह अपने पिता के साथ रहती है वहीं जानवी कपूर अपने स्टाइल स्टेटमेंट के साथ साथ अपने जहाए एक तरह जानवी काफी आलिशान जिन्द की बिता रही है वहीं बात की जाए उनके वर्फरंड के बारे में जानवी आप सभी को नज़राएंगे फिल्म दोस्ताना में वर्ल हमने आपको बताया इस रिपोर्ट के जरिये जानवी की लगसीरियस लाइफ स्टाइल उनके लगसीरियस हाउस और उनकी करूर की कमाई के बारे में आज सभी ने देखा जानवी कपूर की लगसीरियस लाइफ स्टाइल के बारे में इंडॉस्ट्री में ऐसे तमाम सेलेब्रिटीज हैं जो काफी महंगे-महंगे शौक रखते हैं वही जानवी भी उन्ही मैंसे एक हैं भले ही फिल्म इंडॉस्ट्री में अभी वह अपनी वो खास पहचान नहीं बना पाई हैं लेकिन उनके शौक काफी जादा महंगे हैं हमार इस special program में इतना ही लेकिन जाने से पहले हमारी पूरी टीम की तरफ से जानवी पपूर को जरम दिन की बहुत बहुत शब कामना है तब कर के लिए आप देखते रहें नेक्स्ट नाई न्यूज और हमारे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर काना बिल्कुल न भूलें